Hello everyone, welcome back to my channel StudyVajar तो friends, अभी हम लोग यहाँ पास NTPC CBT2 का Level 6 का question solve करेंगे, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो ये 9 तारीक का second shift का paper हम लोग solve करने जा रहे हैं और जैसे कि आप लोगो पता है, total 4 shift हो में paper को connect कराया गया था Level 4 और Level 6 के लिए और उम्मीद करता हूँ, आप सभी लोगों ने अपने-पने answer की check कर लिया होगा आपके कितने marks बन रहे हैं, आप मुझे comment करके बता सकते हो और जिनके भी paper Level 2, Level 3 and Level 5 के paper आने वाले दिनों में हैं तो आपको भी पता चल गया है कि आपका exam date almost निकल चुका है मैं आप लोग को सिर्फ अभी इस वक्त इतना ही बोलूँगा जितना जादा से जादा हो सके practice करो, ठीक है क्योंकि इसका जो मैंने पूरा pattern देखा paper का Level 4 और Level 6 का यहां से सिर्फ एक ही बात निकल के आती है कि आपको जादा से जादा practice करनी की जौरत है ठीक है, तो यहां पास मैं पहले से बोलता है हूँ कि कभी भी कोई short trick, short cut का पीछे मत भागो ना तो कल कभी कोई short trick काम आया है और ना कभी आगे काम आएगा तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ आपका मेहनत काम आने वाला है जितना भी समय आपके पास बचाया, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करो क्योंकि इस वाले का अगर paper की बेबात करें, जो label था, जिस तरीका सम्मात का label था Calculative था, no doubt, बट यहां पर अगर आपकी practice अच्छी है अगर calculation of fast करते हो, तो फिर यह सब का मुसीबत का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा बात समझ रहे हो, तो चलिए, तो फिलाल देखते हैं सारे question को solve करते हैं क्या best approach होना चाहिए, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा आप लोग भी सारे question को solve कर सकते हो, इस वाले shift में total 36 question पुछे गएते हैं सारे question को आप लोग इस वीडियो में solve करेंगे जलिल दे, ठीक है, चलिए और इसका जो भी बचावा shift होगा, वो भी मैं आपको solve करा दोंगा, अगर आपका support रहा तो चलिए, पहला question आपके सामने है, पहला question में क्या बोला है, आवारा A से B तक 74 km प्रति घंटा के चाल से यातरा करती है और B से A तक उसी मार्ग में 111 km प्रति घंटा के चाल से लोटती है, तो इस दो तरफा यातरा के दुरान उसका औसका चाल कितनी थी बताओ, यानि average speed आप से पूछा है, तो formula हम लोग जानते हैं, 2S1 into S2 divided by S1 plus S2, direct आप इस formula में लगा सकते हो, अब यहां से आपका calculation है कि आ आप कितना fast calculation कर सकते हो, अब TCS आपको सब कुछ तो परोस नहीं है देगा, तो काटे लेते हैं, तो 37, 24, 37, 85, 224, 4 गुना 111, यानि 444 बटा 5, 5 से भाग देंगे, तो 400 को अगर भाग दे रहे हैं, तो 80 बन रहा, फिर 40 बटा 5, यानि 8 बन रहा, और 4 बटा 5, 0.8 बन रहा, चले, next question, एक question आपसे ये पुछा गया था, simplification का, अब देखो, simplification के लिए मैं हर बार एकी चीज़ बोलता हूँ, कभी अगर कभी भी कोई doubt हो ना, तो pen चला लिया करो, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप सोचोगे हर कुछ भरबली बना लोगे, और ऐसा अकसर exam में इतना pressure होता ह ये सब portion को बनाने के बाद भी option नहीं मिल पाता है आपका, तो उस वक्त और दिमाग खराब होता है, तो इसलिए जब भी confused हो, तो pen चला लिया करो, ठीक है, तो फिलाल board mask को ध्यान में धग रखते हुए, सबसे पहले bracket का का काम करते हैं, तो देखो 12, गुना 3, 36, 36 को 4 से पह और यहां पर 95 बटा 15, यानि 19 बटा 3 लिखा हुआ है, यह हो जाएगा 4, तो 4, 3, 12, 19 में से 12 जाएगा 7, 7 बटा 3 इसका correct answer हो जाएगा option number second, clear, और एक चीज मैं बता दू, यहां पर कोई सोच रहे कि मैं पूरा basic से क्यूं नहीं कर रहा हूं, तो देखो basic से पूरा अगर अगर आप मेरा video follow करते हो, तो मैं जो भी best approach बताऊंगा, आप हर कुछ अच्छे से समझोगे, और इस वगद भी आपका practice ऐसा होना चाहिए, कि मैं जो भी बता रहा हूं, आपको उतना सब कुछ समझ में आना चाहिए, ठीक है, चलिए, एक question यह पूछा गया था, यहां पर solve कर लेते हैं, या फिर solve directly कर सकते हो, या आपके उपर है, कि आप कितना समझ पार जलियल दी, तो 2 का 4, root 3 का 3, और plus 2 to 4 root 3, यह x का माना आ गया, यानि इसी का value आप से पुछा था, तो 4, 3, 7, 7, खतम, यानि 4 root 3 का square, यानि 4 का square, 16, 13, 48, correct answer, option number 3, अब एक चीज मैं और आपको बताऊ, अभी यह सब question देख के लग रहा हूँ कितना easy question है, नहीं, मैं हमेशा से बताते आया हूँ, कि दोखो, एक test देना या फिर exam देने का एक नियम होता है, आपको किसी question का समय बचा कर किसी दूसरे question में देना पड़ता है, यही balancing का एक नियम होता है, आप ऐसा नहीं कर सकते हो कि आपको हर question को एक ही बराबर समय दे, किसी question में अगर आप 20 seconds में बना ले रहो, तो उस question का समय किसी question को आपको 2 मिनुट में भी बनाना पड़ता है, तो यह 20 seconds, 20 seconds बचाये हूए समय को ही तो लगाते हैं ऐसे-ऐसे question में, बात समद रहे हो, तो ऐसे question को देख के मत को यह आपर बोलाए किरन की साधी 20 वर्स पूर्वूई थी आज किरन का आयू, उसके साधी के समय उसके आयू के गया बटा साथ गुना है तो अब से 10 वर्स बात बताओ किरन का आयू क्या होगा तो देखलो किरन का पूछा है तो यह past हो गया यह प्रेजेंट हो गया आपको simply क्या बोला है कि कि आज किरन की आयू उसके साधी के समय से ग्यारा बटा साथ गुना इसका मतलब अगर उसका पाश्ट में साथ था तो अभी ग्यारा है बस खतम यानि चार का यह तो दे रखा 20 साल के बराबर तो एक का मतलब 5 साल तो प् पुचा गया था, रेनु के प्राप्तांक गल्ती से 9 के इस्थान पर 99 के रूप में अंकित हो गया इस गल्ती के कारण और देखो यहां पर इस वाले सिफ्ट में क्या गल्ती है जो भी अब्जेक्शन भी आप लों को करना होगा देख लेते इस वाले सिफ्ट में कोई भी स्थान पर 99 के रूप में अंकित हो गया इस गलती के कारण कक्षा के ओसत प्रापतांग वास्तवीक ओसत से 2.25 अधिक हो गया ठीक है कक्षा में छात्रों की संख्या कितनी थी बताओ यानि सिंप्ली क्या बोला है कि 9 के जगा में 99 लिखा गया तो एरर कितना का दिख रहा है 90 नंबर के एरर दिख रहा है और इस 90 नंबर के एरर के कारण वास्तवीक ओसत में 2.25 से बढ़ जा रहा है तो आपसे टोटल इस्टूडेंट पुछाता तो टोटल इस्टूडेंट प एक कोशं ये पुछा कया था किसी संख्या का 1 बटा 8, 42 से आधे से 12 कम है तो उस संख्या का 1 बताओ क्या होगा यानि 40 से आधे से 12 कम है यानि 47 का औधे कि Verma की कितना हो जागा 21- x डटा 8 एकको तरू 12 के बराबर है ये चीज आपको दे रखा था आपको समझना था ये question the length of base of triangle is 6 more than the corresponding attitude if the area of triangle is 108 centimeter square find the length of base of triangle simply क्या बोला है कि किसी triangle में उसका जो अधार है उसके height से 6 ज्यादा है जैसे कि अगर मालो यह x है ना तो यह x-6 है और इसका area भी दे रखाया तो बस बनाओ तो आप से पूछा था अधार पूछा था अब इस question को आप जैसा चाहो वैसा बना सकते हो half into base into height होता है हम लोग ऐसे जानते हैं और यह 108 के बराबर है अब देखो ऐसे question में जरूरी नहीं है कि आपको x मान के बना नहीं है मेरे पास option exam hall में होता है आप option से भी check कर सकते हैं अगर आपको x के आदत नहीं लगानी है तो direct भी आप check कर सकते हो या फिर आप x से उलजनी कि आपकी आदत है तो आप ऐसे भी check कर सकते हो ठेक है तो यहां पर आप चेक कर सकते हैं, डिरेक्ट आपको option दिख रहा 18, 18 अगर उसका अधार है, तो height कितना होगा 12, क्योंकि 6 ज्यादा था, तो इसको solve करेंगे, तो कितना 18 गुना 6, 108 यानि correct answer option no.1, चले एक question ये पुछा गया था, pipe A किसी टंकी को 50% भाग 4 गंटे में भरता है, pipe B उसी टंकी का पूर रूप से 12 गंटे में भर सकता, यादि दोनों pipe एक साथ खोल दिया जाए, तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, ये आप से पुछा है, अब 50% में अगर 8 गंटा लग रहा तो 100% में 8 गंटा लगेगा, और इसको 12 गंटा लग रहा था, यानि total 24, 24, 3, 2, तो दोनों दुवारा total कितने काम लगेंगा, 24 गंटा तो 24 गंटा तो 24 गंटा पांच मतलब 20 गंटा यानि 4 गंटा तो ऐसी निकल गया, प्लस 4 गंटा पांच, इसको हम मिनट में चेंज करेंगा, तो 60 से गुना कर लेते हैं, तो 12 चोके 48 यानि 4 गंटा 40 मिनट, अब अब देखो, एक question ये पूछा गयता है, statistic में, अब देखो, इसमें क्या confuse करने के लिए कितना अच्छा से TCS आपके लिए बना दिया, ये क्या बोला कि maddikai, आपको इन नंबरों का maddikai 6 दे रखा है, और A का मान पूछा है आपसे, और A आपका एक natural number है, देखो, question में अब गुमरा करने के लिए आपको बहुत अच्छा से दे दिया, हम लोग को maddikai निकालने आना चाहिए, maddikai हम लोग पता है कैसे निकालते हैं, कोई भी पहले, किसी भी number पहले, कोई भी अगर observation रहता, उसको हम ले क्या करते हैं, ascending order में करते हैं, यानि आरो ही करम में सज जाते हैं, और बीच वाला number ही मेरे क्या कहलाता है, maddikai कहलाता है, समझ रहे हो ना, तो बस, अब यहाँ पर आप सुरू हो जाओ, यह A आ गया, A by 2 मतलब 0.5 A लिख सकते हैं, 0.66 A लिख सकते हैं, A बटा 4 मतलब 0.25 A लिख सकते हैं, और यहाँ पर 3 by 5 मतलब 0.6 A लिख सकत सबसे बड़ा number यह वाला हो गया, उसके बाद यह वाला number हो गया, यानि सबसे बड़ा number यह, फिर उसके बाद यह, अब बीच वाला number आ गया, यह, तो बस, यानि 0.6 A इक्वल टू 6 के बराबर है, तो point हटाएंगे, तो यहाँ 10 चपकाना पड़ेगा, तो 6 से 6, यानि A का म आ गया, दस, correct answer, option number D, खतम, एक question यह पूचा गया, तो इसको देख लो, solve कर सकते हो, तो point 5 plus 2 into point 07 minus point 3 into, यहाँ पर क्या हो जाएगा, point 3, solve कर लेते हैं, तो point 5, ठीक है, point 5 यहाँ आ गया, और यहाँ गया, 7214, यानि point 14 minus point 09, यहाँ पर कितना हो जाएगा, यह 14, 50, यानि 64 हो गया, और यहाँ से मेरा point 09, मतलब point 09 minus करेंगे, तो कितना आ जाएगा, पिचपन आ जाएगा, यानि correct answer हो जाएगा, option D, चलिए, अब एक question, इसको try करो, क्या बोलाए, के वा अधिक्तम मान ग्याद किजिए, जिसे 6 अंकों की संख्या, मैं के के इस्थान पर रखने पर यह संख्या 6 से विभा जाए हो, यानि यह जो नंबर है, 24312k, यह 6 डिजिट का नंबर है, जो कि यह नंबर 6 से divisible हो रहा है, तो आप से k का maximum मान पूछ रहा है, तो 6 का divisibility rule हम लों को पता होना चाहिए, कि जो नंबर 2 और 3 से भाग हो जाए, वही नंबर 6 से भी डिबाइड होगा, अब 2 का जानते हो, डिजिटी रूल क्या होता है, इकाई अंक सम संख्या होना चाहिए, यानि इवेन नंबर होना चाहिए, और 3 का डिजिटी रूल जानते है, नंबर का योग जो होगा, वह 3 से divisible होना चाहिए, बस, तो 4 2 6 6 3, 4 2 6 6 3 9 10 2 12, यानि 12 प्लस के, अब देखो के का मान क्या क्या हो सकता है, के का मान 0 हो सकता है, के का मान क्या हो सकता है, 3 हो सकता है, के का मान क्या हो सकता है, और के का मान आपका 9 हो सकता है, और कोई नंबर हो सकता है क्या, नहीं हो सकता, अब ध्यान देना, इकाई अंक सम संख्या होना चाहिए, यानि ये नमबर तो ऐसी खत्तम हो गया और ये नमबर भी ऐसी खत्तम हो गया तो या तो 0 या तो 6 तो maximum value पुछा है तो यानि maximum मान क्या होगा 6 correct answer option number 3 next question अब इसको देखो अब देखो इस टैप के question में आपको समय लगेगा कही ना कही यहाँ पर क्या बोला एक इसी वस्तू को 12300 में खरीता है और उसे 205 पर वैय कर देता है इस वस्तू को 10% के लाप पर B को बेचता है जो इस वस्तू को 6% के लाप पर C को बेचता है C उस वस्तू को अपने crime उसे 2915 रुपे अधिक अंकित करता है और किसी ग्रहक को 10% के चूट पर बेचता है तो C दुवारा अरजित लाप बताओ क्या होगा अब देखो इस question में क्या है question में कुछ नहीं है question में सिर्फ और सिर्फ calculation से भारा हुआ है अब यहाँ पर calculation आपको करना ही पड़ेगा किसी भालत में कोई short trick आप लगाने बैठोगे तो फिर सब कुछ भिगण सकता है यहाँ पर देखो A का समान कितना था 12,300-200 रुपया खर्चाए किया यानि कितना हो जाएगा 12,500 10% के लाप पर बेचा है यानि 1,2,5,0 एड़ कर दो इसमें यह क्या बन गया B के लिए cost price बन गया अब B भी क्या क्या C को चपका दिया 6% के लाप पर तो तिरपन और यह 5 5 से काट लेते हैं तो 5,2,10,7,5,5 और 5 यानि 275 गुना तिरपन इसको गुना करना पड़ेगा हम लोग को यहाँ आप किसी से बच नहीं सकते हो 55,25,53,corrh replaced यानि हाप कितना अगया 5,7,8,7,5,0,14 यानी 14,575 रुपय आगया C के लिए यानि C के लिए क्राय मुल क्या और ये हो गया अब मेरे को जोरत किसी का नहीं है क्योंकि C के बारे ही पूचा यह तो मैं हटा रहा हूँ यानि C के लिए वैलू क्या आया था 14,575 रुपया अब क्या बोला था C 2915 एड़ कर दिया तो कितना बन गया 9,5,14,4,2,6,7,1 अब यह मार्क प्राइस बन गया अब उसमें से 10% का छूट दे दिया तो यहनि 90% ने बेच दिया समान को और वही पूछा कितना का लाब हुआ है जयान देज़ेगा यह CP हो गया C के लिए याद रखिएगा अब इसको सॉल्ब कर लेता है तो 9,91,8,9,36,4, और यहां पर 9,6,15 यानि वो बेचा है इतना में अब देखो इतना में बेचा था यह इसका क्राइम मुल है तो कितना का प्रोफिट हो ग्यारा में से 5 जाएगा 6 इकाई यंग पे 6 यानि correct answer option number first अब आगे करने का ज़रोत नहीं है आपको चले next question एक question यह पूछा गया था अब इस question को ध्यान समझना question में किया पर बहुत लोग confused खा जाएंगे मतलब गचा खा जाएंगे और question को option भी देखो ना कितना अराम से दे रखा है कि direct कोई नहीं भी बनाएगा ना हलका से भी समझा भी होगा geometry पढ़ा होगा answer बता देता देखो समझ लेते जलेली क्या बोला है कि ओ सेंटर वाले एक ओ सरकल मतलब ओ के सेंटर वाले में pqrs एक cyclic quadrilateral है ठीक है जिसमें से pq qr बराबर है तो cyclic quadrilateral बना लेते हैं राम से तो यह p हो गया माल लेता है यह q हो गया यह r हो गया यह s हो गया यह समझने का के बल मैं इतना समझा रहा हूं ठीक है मेरे को क्या बोला था p qr और psr यानि इसका अनुपात दे रखा था कितना ग्यारा और साथ का अनुपात दे रखा था तो आपको पते आप ओडिल चतुर भूज में क्या होता है अपोजिट एंगल का जो सम होता है कितना होता है 180 यानि ग्यारा साथ आठरा आठरा मतलब 180 मतलब एक का मतलब 10 यानि आप समझ गए कि यानि यह मेरा मान कितना होगा 110 होगा सीधी सी बात है और यह कितना होगा 70 होगा बहु क्लियर है सभी को सेंटर को समझना सेंटर मेरा य जोड़ दिए ऐसे हैं तो वो क्या करते हैं सेंटर से ही जोड़ देते हैं और यहीं पर गच्चा खा जाते हैं सेंटर से नहीं जोड़ ना क्यों कि सेंटर तो अलग है ना मेरा वाई सेंटर अलग है और यह आपका सर यह सेंटर हो गया ओ पॉइंट समझ रहे हो अब मेरा कहन आपको पता होना चाहिए अगर यह मेर 110 है यह 110 है ना यहां से क्या हो जा रहा रहा है ठीक है अब दिखो यह 110 है जैसे कि हम यह देखो यह यह वाला जो चीज देख रहे हो ट्रैंगल पी क्यू आर्टर तो यह 110 दोनों रेडिये मैंतलब यह कितना हो जाएगा और सब 35 यह हो गया कि सब क्लियर है क्योंकि आमने सामने का अगर साइड इक्वल है तो एंगल भी इक्वल हो जागा यह 35 हो गया मेरे को से पूरा निकालना मेरे को यह पूरा निकालना है तो अब आप समझो यहां से अब आप समझ सकते हो अगर आपको मैंने सरकल में पढ़ाया था गर यह आप इसको कॉड अगर आप इसको मानते हो यह PQ अगर यह कॉड है और यह वाला मेरा आर्क है ठीक है अगर आर्क है यह आपका चांप है तो आपको तुम मैंने बताया था ना कि इस सेम कॉड से circumference पर यानि यहां पर अगर यह 35 एंगल बना मतलब यह circumference यानि पर अगर यह 35 बन रहा तो center पर कितना एंगल बनेगा जश उसका double यानि यह क्या बनेगा 70 बनेगा यानि यह 70 हो गया तो आप समझ गए ऑगर यह 70 है तो यह भी क्या race का रहा है और यह भी मैरा रीडिस से काम कर रहा है तो यह यह 110 आदा आदा कितना होग यानि यह direct आपको पता चल गया है यह हो गया पूरा 55 अगर आपसे सिर्फ यह वाला पुछता तो यह क्या हो जाता है फिर 20 हो जाता राट समझ रहे हो तो बस यह समझना था 55 डिगृ। क्लियर nature dif चले है कि एक कोश्ण आपसे यह पूछाह था पच्चीन संख्यानों का अवस्त इतना दे रखा यादि सब्सक्राइब बच नहीं सकते हो कैलकुलेशन से पांच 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 चो के बीस पांच दो दस दो बारा यानि बारा सो पांच इसका टूटल सम हो गया यहां चार सो सकतर दिख रहा है और यहां पर आपका बारा नौवे यहां पर कितना हो जाएगा मतलब आठ हो गया आठ साथ पंद्रा पांच चार नौ दस तो इसको इसमें से माइनस कर देंगे तो यहां पर कितना हो जाएगा पंद्रा साट जाएगा साथ नौ से पांच जाएगा चार और एक यानि 1 4 7 जोड़ देते हैं तो 9 8 7 चभी कि यहाँ 10 संख्या और 12 12th 318 संख्या और दो यह पर यहां से 5 से पांथ से डिवाइट करदो 500, 250 और बच जा रहा है 4ड़ा 5.8 जैसा कैलकुलेशन करो पांशार ऑप्श्ण डै एक कोशन ये पूछा गया था अब देखो ये कोशन आपको CI का कोशन है आप Compound Interest का जहां पर आपको यूनिक देखने मिला कोशन ठीक है यूनिक क्या मतलब SSC के एक्जाम में बनता है मगर बात करेंगे अगर आप जैसे कि आप प्रिबियस पेपर 2016 में अब इस कोशन में कुछ खास नहीं है बस केवल चार माही का कोशन है ठीक है मतलब 8 माही का कोशन है यहां पर क्या वहले एक निश्ची धन रासी में बताओ कितना होगा अब आपको यह पर यही चीज़ समझना है कि 18% वार्सी है वार्सी समझत रहे हुए नब 12 महीने का है बारा महीने का है तो एक महीने के जब आप निकालने बैठोगे तो क्या आजाएगा अट्राबटा बारा यानि यह कितना आजाएगा चे और यह दो यानि एक महिने का तीन बटा दो rate of interest बन रहा है चुकि आपको पता आठ महियां मतलब 8 मासी मतलब 8 monthly आपको निकालना है तो 8 से गुना कर देते हैं तो यह मेरा कितना निकल के आगया 4-3-12 देखो यह मेरा बन गया 12% 8 माहियां से जब आप निकालोगे तव ठीक है ऐसी हम लोग हाफ yearly में तो डिरेक्ट जानते हैं आधा कर देते हैं rate को आधा और समय को डबल करते हैं यहाँ पर पहले rate of interest जो मेरा yearly था उसको हम 8 महिने के चल रहा है यानि अब आप यहाँ पर direct successive भी लगा सकतो जो मैं आपको बता चुका हूँ कई बार तो इसका मतलब क्या हो जाएगा 12% अगर rate है दो साल के लिए अगर आप count करेगे total rate of interest तो कितना आता है 25.44% बोलो यही आता है ना यही चीज़ का value दे रखा है तो 100% का value सकते है असानी से इसको मैं अटा रहा हूँ यानि 25.44% का value दे रखा है 3816 तो इसको solve कर लो और 100% का value बता दो तो 25 से काट देंगे या मतलब पॉंट को अटाएंगे तो 2-0 और लगाना पड़ेगा इसको direct काट सकते है तो 1.5 आजागा जो कि 1-0 से यहाँ कतम हो जाएगा 0- 15,000 correct answer option number second चले एक कोशन यह पुचा गया था एक व्यक्ति सांथ जल में 11 किलोमेटर परति घंटा के चाल से नौ चला सकता है धारा का चाल 5.6 मीटर पर सकेंड है तो धारा का विपरीत में 36 किलोमेटर के दूरी तै करने में कितना समय लगेगा बताओ तो X दे रखा है यान सांथ जल में और यह आपका धारा के स्पीड है हमसे क्या पुचा था 36 किलोमेटर तै करने में कितना समय लगेगा विपरीत दिसा में यानि X-Y यान 11 से 3 जाएगा 8 यानि इसको सॉल्प कर लो तो 8 चो के 32 और आदा यानि साड़े 4 घंटा का समय लगने वाला करेक्ट आंसर 12% वार्चिक दैर पर 5 एक साही 2 वर्स में प्राप सदारन ब्याज से 18 140 कम है तो धनरासी बताओ क्या होगा तो यह सदारन ब्याज है आपको पता है जैसे तोडों मोडों मरोडों कुछ भी नहीं फर्क पड़ता है तो 15% से टोटल 10 बटा 3 को जब हम सॉल्प कर रहा है तो सेम प्रिंसिपल था तो rate of interest में फर्क कितना का आ रहा है शुल्ला का फर्क आ रहा है यही ऊल्ला का फर्क आपको इतना के बराबर दे रखा है तो हमसे प्रिंसिपल पूछ रहा था तो प्रिंसिपल आप नहीं बता दोगे 25 से काट लेंगे 4 बार में मतलото 4 से काटेंगे 25 ब पांसो करेक्ट आंसर ऑप्शन नबर सेकेंड चले नेक्स कोशन इसको ट्राइ करो जली से यहाँ पर क्या बोला एक विद्ध्याले में कक्छाए 5-6-7 में क्रमच 360-520-286 इन चात्रों को एक यात्रा पर ले जाने के लिए बसों का किराय पर लेना है किराय पर लेना है यद मानना पड़ेगा TCS को कि कितने अच्छे से अच्छा फ्रेम किया है यह कोशन अब आप लोग मुझे कमण कर बता है कितने बार ग्रूप D में किया है इसका वेरियसन अगर आप आप देखो कितने अलग-अलग टाइप से कोशन को घुमाता है कभी एक बगीचे में पीड़ अब इस कोशन का एक एडवांस होता है क्या जब आपसे पूछ लेगा कि बस में यह तो अधिक्तम संख्या है ठीक है मतलब बस में छात्रों की संख्या समान हो और प्रतेक बस में कितने बैठेगा अब इसी तरह किसे पूच लेगा total bus बताओ total bus कितना होगा बात को संदो य सेम बस में रहना है यहां से 40 से भाग देंगे तो 13 आएगा और यह साथ आएगा तब मेरा आंसर क्या बंचा क्या मेरा बंचा टोटल 29 बस होता देखो इसका एडवांस अभी मैं बता दे रहा हूँ आपको बात समझे मगर यहां पर पूछा तक खिलाल की मैक्सिम्मम बताओ क दर पर पांच एक सही दो वर्स के रिए निवेस किया गया परिवक्ता पर दैधन रासी और सट सो चालीस रुपए थी तो भुकतान किया गया सदारण बैच का वार्सिक परसीदत दर पताओ क्या होगा तो रेट आफ इंट्रेस्ट पूछ रहा है तो हम डिरेक्ट देख ल मिल रहा है वो क्या मिल रहा है यही मिल रहा है यही मेरा इंट्रेस्ट है दो हजार नब्बे और इसका टोटल रेट अफ इंट्रेस्ट निकालेंगे तो यही मेरा आएगा और आपको पता है सिंपल इंट्रेस्ट है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है पांदो दस ग्यारा ब काटेंगär या फिर 25 से काट दüतेठें तो 0 को हटा देते ठीक है यहां पर 0 काट देते हैं अब फिर काट लेते हैं तो 25 से कम 25 और यह आ ग़िया 22 और 5 यानि यू unnis यह 19 और यह आपका गया एक एक और यह 9 ठीक है और यह क्या हो गया 19 गुना 4 76 हो गया गुना 2 6 2 12 7 2 14 15 और यहां पर 11 से काट लेते हैं तो एक कुछ गड़बड हो रहा कुछ गड़बड हो गया क्या गड़बड हो पता नहीं देख लेता जली से तो 6840 देखो इतने गर्मी लग रही ना मेरे से भी गड़बड हो जा रहा है तो 10 0 14 से 5 जा गड़बड हो जीरो और यह 6 4 2 यह मेरा टोटल रेट अफ इंट्रेस्ट है और यह इतने समय के लिए है एक्चली मैं यह समय थोड़ा उट पूटा दे दिया ठीक है आप चाहो तो एक सल कभी कर सकते हैं तरीका बहुत सारा है अगर मैं क्या करो टोटल रेट अफ इंट्रे और यह जो 22 आएगा पांच यानि 9 बार में ठीक है 9 और यह आपका यहाँ 0 आ गया 25 से काट लेंगे यह 4 आ पास और काटते हैं 11 से काट लेते हैं अब यह इसको यहाँ से तो 11 एकम 11 और यह 9 और 0 हो गया यह ऐसे ऐसे पूरा कट गया 4 2 8 परसेंट करेक्ट आंसर ऑप्शन चलिए एक कोशन इसको दखो समय बचाओ जली अल्दी विकर्ण दे रखा है किसी घन का विकर्ण है तो रूट 3 ए आपको दे रखा है 12 के बराबर तो भूजा मेरा क्या निकल के आ जाएगा बना लो जली से तो यह आजाएगा 12 रूट 3 3 यानि 4 रूट 3 हमसे बॉल्यूम पूछा है तो बॉल्यूम मतलब एक क्यूब तो चार का क्यूब कितना हो जाएगा 64 और रूट 3 का क्यूब 3 रूट 3 यानि 192 रूट 3 सेंटिमेटर क्यूब करेक्ट आंसर ऑप्शन अबर सेकेंड एक कोशन यह पूछा गया था अब ऐसे ऐसे कोशन में समय बचाना है 39 27 81 यानि 4 यानि 3.64 इंटू 0.36 बेस सेंटो पावर क्या हो जागा एड यानि 3 के पावर में 1 अंसर ऑप्शन 3 एक कोशन यह पूछा क्या था जबरजस्त कोशन पूछा गया था इसको ट्राई करो फिर से मैं जब ब्याज की गनना आठ मासिक चक्रविदी अधार पर की जाती है अब अठतर सो रुपे की धनरासी एक्स परचेंट वार्सिक दर से दो साल में इतना हो जा रहा यति ब्याज का गनना अर्द वार्सिक चक्रविदी अधार पर की जाती है तो समान धनरासी पर एक्स प्ल तो आपको अभी मैंने बताया, जैसे कि आप समझ भी पाए हो, कि ये 8-monthly चल रहा है, 8-monthly का compounded आपका calculation हो रहा है, तो सबसे पहले हम समझते हैं, प्रिंसिपल मेरे को दे क्या रहा था, अठतर सो, और ये amount कितना दे रहा था, देखो, यहाँ पर skip नहीं कर सकते हो, ठीक है, आप सोच रहे हो, कि trick कुरिक लगा ले, काम चल ले जली से, नई, trick आप तबे लगा पाओगे, जब आपको दिमाग बहुत सार्प हो जाएगा, चीजे समझने के चमता जाता हो जाएगी, तो आप judge कर सकते हो, कि X का माम क्या हो सकता, option क्या कोड़ी, ठीक है, बात बगी, कोई काम नहीं आने वाला trick, ठीक है, तो देखो, यह मेरा total amount है, हम interest पे काम करेंगे, कि interest actually में मिला कितना था, interest मतब लगा कितना था, तो 7800, क्योंकि इसको हम less कर लेते हैं, तो यह 0.818, 1360 जागा 5, 9 से सदग दो, यानि 25.81.80 पैसा interest लगा है total compound interest, समझ गया है, यानि 25.81 याद रखना, 25.81, अब आप बोलोगे, यह मैं क्या करने जा रहा हूं, तो भाई मैं देखूंगा कि, यह total rate of interest है कितना, हमको पता है, compound interest में भी तरीका कि, किस किस तरीके से हमनों जल्ली यल्दी काम कर सकते हैं, बात को समझ रहे हो, तो यहाँ पास, जैसे आप यहाँ पर यह करोगे, तो 0 से 2-0 खतम होगा, 2-0 खतम होगया, अब देखो, यहाँ से अगर हम point अटा के, अगर सहूलियत के लिए 1-0 यहाँ बैठा है, तो अब काटू कुटूम चालू करो, यह डेरेक कट रहा है, अगर आप डेरेक कट कर सकते हो, तो 13-6, 13 का पाड़ा 6 बार पड़ोगे, तो यह आ जाएगा, 13-6, 78, 13-1, 13, 12-28, यानि 13-9, 13-9, 117, 117 का मतलब समझ रहे हो, 8-3-11, और फिर आगिया, ए, 1, तो 13-9, 117, और 13-8, 104, 4, 4 मतलब 7, और 7 मतलब 8, ठीक है, 13-6, बोलो क्लियर है सभी को, 6 से काटेंगे, 6-3-18, 3-1, अब देखो, 10 से भाग देंगे, तो यह क्या निकल के आया, मेरे 33.1 निकल के आया की नहीं आया, आया ना, आया, आया आया राम से, तो बस अब यह दिमाद में आपको देख के घंटी नहीं बज़ रहा है, कि यह 33.1, और आपको पता है, आठ, मतलब 8, 8 मन्त करके, आपको compounded जोडना है, और 2 साल के लिए अगर बात करें, तो 24 महिना, 24 महिने में 3 साइकल बन रहा है, बात समझो, 8-8 महिने का, तो आपको पता है कि नहीं पता है, 10% का rate of interest चे तीन साल के लिए, total rate of interest कितना होता है, 33.1%, यानि rate आपने बता दिया कि 10% होगा, मगर ध्यान दिज़ेगा, गलती अभी भी आप कर लोगे, कि यह rate जो निकला, यह x का मान नहीं है, यह 8-monthly basis पर मेरा rate निकल के आया है, इसका मतलब, इसका मतलब मैं बोलना चाहता हूँ, कि 8-month में जो rate of interest का जो था, scene, वो मेरा निकल के आया है, 10, तो आपको तो yearly दे रखा है ना, यहां, तो yearly आपको निकलना पड़ेगा, तो 4 से काटेंगे, 3 और 2 से काटेंगे, 5, यानि yearly जो मेरा निकल के आया है, यह वार्सीक निकल के आया है, 15, अब आप समझ गया, 15, 5, 20, तो 20 आपका नया बन क्या है rate of interest, और अर्द वार्सीक के तोर पर गुनना करना है, तो यानि rate को कर देंगा, आधा, और समय को कर देंगा double, यानि time हो गया 2 साल, और rate हो गया 10% का, तो total rate of interest कितना आ जाएगा, 21%, 21% अब आप नहीं निकाल दोगा, अब तो इतना कुस तो मैं कर दू तो बचेगा क्या आपके लिए, double 0, खतम हो चुका है, तो एक गुना 8 खतम, तो करना पड़ता है, question में समय बचा के ही, आपको कहीं लगाना पड़ता है, ठीक है, चलो नेक्स question, A, B, किसी काम को इतने, मतलब A और B किसी कारे को 18750 करने का ठेका लेते है, A, 20 दिन में पूरा कर सकता है, B, इस कारे को 30 दिन में पूरा कर सकता है, C के साहिता से 8 दिन में पूरा हो सकता है तो C को total कितने रुपे मिलेंगे यही आपसे question पुछा होगा तो A plus B sorry A plus B मैं क्यों कर रहा हूँ A को 20 दिन लगा था B को 8 दिन लगा था और C के help से यानि A plus B plus C के help से आपको 8 दिन का sorry देख रहे हो इतने गर्मी लग रही है ना मैं बता नहीं सकता हूँ आप मेरे face दखो गए ना पूरा पसीना पसीना हो चुका है क्यार B आपको कितना हो जाएगा 30 दिन हो जाएगा A plus B plus C ये आपको दे रखा 8 total work आप निकाल सकते हो यानि ये 6 हो जाएगा ये 4 हो जाएगा और ये 15 हो जाएगा इसका मतलब 3 मिलके 15 काम करें और A और B का पता चल गए यानि C का मतलब 5 तो भाई इसी ये ratio में पैसे भी बटेंगे तो 6, 4, 10 और 15 यानि 18,750 divided by 15 और गुना 5 तो 3 तो 3 से काटेंगे 6, 2, 5, 0 यानि correct answer हो जागा option D अब एक question देखो ऐसे बूला गया था देखो अब यहाँ पर समय बचा सकते हो जो समय आपका लग्या होगा जादा कहीं तो इसमें बचा सकते हो ना 5, 3, 8 मतलब दो संख्याओं को योगफल दे रखा है अब किसी चटान पर बैठे एक प्रिच्छे का अवनमन कोन पर देखता है जो एक समान चल से तट पर प्रिच्छे के ठीक नीचे स्थीत किसी बिंदू की और आ रही है 10 मिनट के बाद 9 का अवनमन कोन 60 डिग्री पाया जाता है तो 9 दुबारा 3 पर पहुंचने में लगा कूल समय ग्याद करें देखो कोशन को कितना अच्छा से फ्रेम कर दिया गया है हम सभी को एक चीज पता है आपको पता होना चाहिए मैं कई बार बताया हूं हाइट अच्छा रहेगा यह 30 डिग्री हो गया समझ ले ना उपर से कोई आदमी आपका तुछ था वो देखा नाव यहां पस था ठीक है 10 मिनट के बाद नाव यहां आ गया और साट डिग्री का एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा ठीक है हमसे क्या पुछा टोटल समय कितना लग रहा यहां से इसके बॉटम तकाने का समय आपसे पूछता है तो आपको मैंने बताया है तो अगर 30-60 और इसका जो रेशियो होता वो क्या होता है आपका यह होता 2-1 और यह रूट 3 यहां पर कुछ भी पूछ सकता था फिलाल यह टाइम के रिलेटिड में दिया हुआ है हाइड भी पूछ सकता था कुछ भी पूछ सकता था बात समद रहा हो तो यहां पर बात करें तो यही तो बोला था कोश्चन में कि अगर इसको यहां से यहां तक आने में अगर 10 मिनट लगाया है तो 2 का मतलब 10 मिनट तो 1 का मतलब 5 मिनट समझे मेरी बात को यह टोटल समय कितना हो जागा 10 और 5 15 मिनट correct answer option number 3 चले हैं एक question यह पुछा फिर से A plus B का वाधित्तम मान ग्यात किजे जिसके लिए 8 अंग किये संख्या 15 से भी भाजाये हो तो चलो भाई देख लेते हैं 4 5 2 3 A 6 0 B यह number 8 digit का number है अब 15 से divisible है 15 का divisibility rule पता होना चाहिए आप सभी को 15 का divisibility rule तो 3 का पता है अभी मैंने बताया है 5 का divisibility rule क्या होता है अंग number के last में आइदर 0 या तो 5 होना चाहिए सीथी से बात है तो आपको पता है पहले हम number को सबको जोड़ लेते हैं तो 5 4 9 5 4 9 9 2 11 11 3 14 14 6 20 यानि क्या गया 20 20 प्लस A प्लस B अब मेरी बात को समझना यानि यह number 300 divisible हो रहा है मतलब यह जो number है 300 divisible है तो साथी साथ A प्लस B का maximum मान बताना अब मैं आप इसको बताना क्या चाहता हूं समझो A प्लस B का maximum value हो क्या सकता है समझाने के लिए बता रहा हूं इतना कुछ तो direct आप बनाओ के बताओगे चलो A प्लस B का maximum value हो क्या सकता है तो आप बोलो कि यह 1 हो सकता है, जी हो सकता है, फिर उसके बाद क्या हो सकता है, तीन मतलब 21 हो गया, 24 मतलब यह आपका 4 हो सकता है, A plus B का मान, 24 साथ हो सकता है, A plus B का मान, यहां देखो अभी सब आपका क्लियर हो जागा doubt, A plus B 7 हो सकता है, A plus B यहां पर और क्या हो सकता है, 7 के बाद आपका 20 27 हो गया, 27 के बाद 30, यानि यह 10 भी हो सकता है, A plus B का मान, यहां पर 13 भी हो सकता है, A plus B का मान, 16 भी हो सकता है, और A plus B का मान, 19 भी हो सकता है, अब आप बोलो कि भी इतना करने का ज़रत है अब समझ रहे हो तो सही बात है इतना करने को ज़रत नहीं है मगर अब देखो A plus B का यही सम्मानों का maximum मान की बात कर रहा है maximum में मेरा focus होगा तो आपको अभी मैंने बताया इकाई अंक हमेशा मेरा क्या होगा 5 या तो फिर 0 या तो 5 या तो 0 तो अब मैं आपको क्या बोलना चाहता हूँ कि अगर बात करे A plus B का मान अगर यह मेरा अगर A plus B अगर मान लो इसका answer यह A plus B 1 है तो 1 कैसे हो सकता है एक टो value 0 होगा और एक टो value 1 हो सकता है या यह हो सकता answer अब यह दूसरा बाला की बात करे चार चार कैसे हो सकता है चार अगर होगा तो एक टो value 4 होगा एक टो value 0 होगा यह भी हो सकता बात सही है साथ की बात करे तो एक value 7 होगा एक value 0 होगा सीरीज ही बात है मगर जैसे 10 की और आ रहे हैं तो 10 में आप कैसे कर सकते हो तो आप बोलो कि भईया हम 5-5 कर देंगे क्योंकि इकाई अंको भी फिट करते चलना है ना तो ये भी हो सकता है अब उसी तरीके से बात करेंगे A plus B 13 तो 13 हो कैसे बैठा होगे तो आप बोलो कि भईया 8 और 5 भी कर सकते है इकाई अंक 5 बना के चल रहे हैं ये भी हो सकता है मगर 16 की जैसे बात करेंगे 16 कैसे आप बनाओगे तब फिर आप यही पर गच्चा खा जाओगे 16 तो बनने से रहा नहीं क्योंकि आप 9 और 7 करोगे 5 का तो कोई भी आपका कोई कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा जो कि पॉसिबल ही नी है ना ये पॉसिबल है ना ये पॉसिबल है यानि सिर्फ और सिर्फ इसका ये सब वैल्यू हो सकता था जो कि मैक्सिमम पुछाता तो A प्लस B का वैल्यू 13 होगा यानि करेक्ट आंसर आप्शन अबर सकेंड क्लियर समझे चीजे सिर्फ समझने वाली थी चलो नेक्स कोईशन दी गई भिंद में से एक बटा दो से कौन सक काम है यानि एक बटा दो से कम की बात कर रहा है तो यानि वन बाई टू का वैल्यू कितना आता आधा अब चेक कर लो यानि पचास बटा ना नो पच्छे 45 ये तो कभी इसका अंसर नहीं होगा अठरा पच्छा मतलब असी है ना तो पंदरा पच्छे 75 ये भी नहीं होगा और डेर सो यानि एक सो पच्पन येस कही करेक्ट आंसर हो सकता करेक्ट आंसर ऑप्चन अबर थर्ड क्योंकि पॉइंट 5 दिख रहा पॉइंट 5 से कम चाहिए था एक कोशन तीस मिटर उचाई के मिनार के सिर से एक व्यक्ती भूतल पर खेल रहे किसी बच्चे को तीस जगरी का अनुवन कोन पर देख रहा है मिनार का पद बिंदू और बच्चे के बीच के दूरी ग्यात करें ठीक है और क्या लिखा हुआ है गनना हे तु आदमी और बच्चे के उचाई का और नागन मानने के लिजए चलो और ओडा नर्मल से कोशन है तो यह आप समझ गए कोशन के अकोरडिंग यह 30 दे रहा है यह मेरे को 30 यह भी दे रहा है और यह 60 जानते हो और यह 90 सभी लोग जानता है 30 60 90 का रेशियो 30 60 90 का रेशियो तो पता है न 1 root 3 2 करने का जरूते नहीं है मेरे को यही यही distance पुछा था तो यानि इसका मतलब आप 30 angle के सामने यानि 1 का value दे रखा 30 और मेरे से इसका मान पुछा था 30 root 3 correct answer option number 3 एक question यह पुछा गया था 36 cm लंबाई और 16 cm चोड़ाई वाले एक आयता कार धातविक seat से 6, 4, 2, 3 वाली 3 वृतकार plate काट कर निकाली जाती है यदि धातविक seat के 6 भाग का चेतरपल एक वर्ग के चेतरपल के बराबर है तो उस वर्ग का परते एक बुजा की लंबाई बताओ क्या होगा और देखो यह question जब मैं एक student से बात कर रहा था तो वो मुझे बता नहीं पा रहा था actually मैं कि यह बोला गया तो आगे कि जो remaining portion जो है ना वो किसी square का मतब किसी square का side के बराबर है अब अब समझाया question क्या है तो नौर्मली question को समझो question में क्या बोला है कि एक rectangular sheet है जिसका दे रखा dimension 36 और 16 का area निकाल सकते हो 16 गुना 6,99 और 16,48 और 57,57 यानि 5,76 हो गया question में twist के डाला है कि 3 तो circle है तीनों को radius दे रखा 6,4,2 अब ये तीनों को काट के निकाल दिया जा रहा है तो आपको पता है आपको उतना करने का जोरत नहीं है पाई common low radius का square यानि 36 24,4 कितना हो जाएगा 60 और 64 हो गया स्वारी यहापर 2 का square 4 और 4 का square सुल्ला होगा ना ठीक है तो 36,40 56 हो गया यानि आप समझ गया 22 by 7 और ये 56 ये क्या हो गया मतलब 7 से काट देंगा 8 यानि 8,216 और ये 76 यानि ये circle का area इतना निकल के कट जाएगा तो इतना minus कर देंगे तो ये क्या बचेगा 400 अब ये ही 400 क्या है कि square का area के बराबर होगा तो उसी का side आपको बताना है यानि आपको पता है side क्या होता A square यानि A का मान क्या होगा 20 correct answer option number first चलो next question ये दो को समय बचाने वाला question अर्ध गोला का आइतन पुछा है अर्ध गोला का आइतन में तो 2 by 3 πाई R cube तो R cube बोले तो 3 गुना 3 गुना 3 तो 3 से 3 3 तीन नो 18 πाई 18 πाई 18 πाई सेंटेमेटर क्योब पता है आपको कभी-कभी examiner यहाँ पर भी क्या आपको confuse करता है ना 18 πाई सेंटेमेटर क्यूब यहाँ पर भी देता है मीटर क्यूब ऐसे में भी कई लोग कल्फ गल्ती कर देते हैं पहले मीटर क्यूब वाला देगा और आप जली ली फ्लो फ्लो में मार दोगे वह वाला भी तो ऐसे भी कभी-कभी चेक कर लेना जरूर से ठीक है उप्सन में भी देता है तो सेंटेमेटर था काम सेंटेमेटर से काम हुआ चलो एक क्योशन इसको देखो यहाँ पर क्या बोला है जब 11, 15, 20, 30 में से परतेक में से मतलब कि कुछ घटाया जाता है जो कि बोल दिया कि k greater than 0 है तो इस करम में प्राप्त संख्या समुनापात में होती है तो आप से इन नंबरों का mean proportional आप से पहुच रहा है यानि इन चारों नंबर में से कुछ ऐसा नंबर माइनस या घटाया जा रहा है जिससे नंबर ये एक proportional में आ रहा है और proportional में जो नंबर आ रहा है ना मतलब कि जैसे proportional में आ रहा है नंबर और फिर आप से वही बोला है कि k कमान मतलब कि इन चारो संख्या में एक ऐसा नंबर घटाना है जिससे ये सभी संख्या क्या आजा है एक proportional में आ रहा है और वही जो नंबर आप घटाओ गए यानि k, k के बारे बोला है वो 0 से बड़ा होगा फिर आपको ये question को solve करना इसका mean proportional पोचा है तो mean proportional आप समझ गए हो यानि root a into b कमान पूछ रहा है तो पहले k का value निकालना पड़ेगा अब इस question को बनाना है आपके उपर है कि आप कैसे बनाते हो अगर आपको question नहीं समझ आया है या फिर अगर आप ये चीज भूल गए हो या फिर तरीका पता है मैं आपको कई बर बता चुका अगर आपको तरीका पता है तो भी आप जल्ली से solve कर सकते हो तो मैं direct solve करना जानता हूँ इसका बीच में difference किया है 4 का difference इसका बीच में difference कितना का है 10 का difference है तो 10 का difference इसमें गुना करेंगे यानि 110 हो जाएगा चार का गुना इसमें करेंगे 80 हो जाएगा और ये चार 10 और 4 का बीच का डिफरेंस कितना है 6 तो यानि कितना हो जाएगा 30 और डिवाइड़ेट 6 यानि 5 यानि वो संख्या मेरा 5 कहलाएगा बात खत्म तो अगर के का मान 5 है तो 5 दो 10 दो 12 अब 5 अब 75 तो इन ही दो नंबर का तो आपसे मीन परपोस्टनल पूछाए ना तो अब आप इसको सॉल्ब नहीं कर लोगे तो 12 को कैसे लिख सकते हैं चार गुना तीन 75 कैसे लिख दे हम लो तो 3 गुना 25 ऐसे लिखने का कारण है कि डिरेक्ट आप बाहर निकाल दोगे 2 गुना 3 गुना 5 यानि 30 इसका करेक्टा आंजर हो जागा option no.1 एक कोर्शन यह पुचा गया था एक गोले का त्रिज्या और एक संकू के अधार का त्रिज्या दोनों 3 root 2 cm के बराबर है यदि गोले का प्रिष्ट चेतरपल उस लंब संकू के संपूर्ण प्रिष्ट चेतरपल के बराबर है तो संकू का उचाई बताओ कितना होगा तो ज गोले का प्रिष्ट चेत्रपल बोला न मैं लैघ्ण तो फू पाइड स्कॉर ओ स्कॉर एकवेल टुश व पाइडा प्रिश्ट चेत्रपल यानि पाइड और और प्लस ए रो जायगा क्योंकि बेस भी हो जाएगा ठीक है बस अब solve करो तो यहाँ से radius से इसको मुआ ठीक चलो solve करते हैं तो यहाँ से pi pi तो cancel हो जा रहा radius एक r यहाँ से भी खत्तम हो गया 4 into 3 root 2 है और यह r command कितना दे रखा था मेरे को 3 root 2 plus l command निकालना है मेरे को तो 4,3,12,12 root 2 दोगो ध्यान से देखो 12 root 2 और 3 root 2 यहाँ कितना आ गया 9 root 2 यह मेरे तिर्ची उचाई है ठीक है यह तिर्ची उचाई है और उनको संकू का height उचा है तो आप जानते हो यार संकू में यह वाला चीज पैथागोरुस ठीरम से ही है यानि यह मेरे कितना निकल किया है था 9 root 2 और मेरे को अधार था पता यही तो निकालना है ना तो क्या हो जागा solve कर लेते हैं यार तो x मान लेते हैं अगर इसको x square क्या आ जागा x square क्या आ जागा 81,81 गुना दो 162 माइनस 339,9 दो 18 यानि solve करेंगे तो कितना आ जाएगा 144 x square क्या मान 144 तो x क्या मान कितना जाएगा 12 यानि correct answer option number 3 एक question ये पुचा गया था प्रेक्षन है कोई एक निश्चित संख्या का मद 12 यादि उनमें से एक प्रेक्षन को निकालने पर मद आ परवर्थित रहता है तो निकाला गया परेक्षन बताओ क्या होगा अब अगर कोई data observation का mean अगर 12 है उसमें से कोई एक value निकाल रहा जिससे average में या फिर मद में कोई फर्क नहीं पड़ रहा mean में तो वो number आपसे पुचा है कोई फर्क नहीं पड़ा इसका मतलब वो number 12 ही होगा कोई छिरजाट नहीं किया गया तो correct answer option number first एक question ये पुचा गया तो एक dealer किसी वस्तु को उसके अंकीत मूल पर 16% का छूट के बाद 403 रुपे 20 पैसे ही बेचता है यदि वह उसे कोई छूट नहीं देता है तो उस वस्तु का क्राय मूल पर 28% का लाब होता है तो वस्तु का क्राय मूल आपसे पुचा रहा है अब देखो 16% का छूट दे रहा है इसका मतलब 84% यानि इसी 84% का value दे रखा है 403 रुपे 20 पैसा तो आप 100% का value निकाल सकते हो जो की मेरे क्राय मूल नहीं होगा वो अंकित मूल होगा ठीक है तो 0 अगर हटाएंगे तो यह point हट जाएगा अब यहाँ काट लेते 2 से काटेंगे तो यह 5 बार में कट जाएगा और यह 4 और 2 हो जाएगा साथ से काट लेंगे तो 7,6,42 7,5,35,5,3 7,7,7,49,4,2 7,6,42 6 से काट लेते हैं तो 9,6,54,8,6 96,5 तो 96,5 बोले तो 480 रुपे ठीक है यानि यह आगी है मेरा 480 रुपे पूरे समान का कीमत है याद रखना यह मेरा आया है मार्क प्राइस आप इसको कंसिडर कर सकते हो 480 मगर यह जब कोई डिसकाउंट ही नहीं देगा तो इसको 128% का लाग होगा इसका मतलब यही 128% का वैलू निकल के आया 480 हमसे पूछाता 100% रियल वाला यानि कॉष्ट प्राइस का मुल पूछाता तो 4 से काटेंगे तो 3,2 यह 25 हो गया 4 से काटेंगे तो 8 4 से काटेंगे तो 1,2,0 फिर 8 से काट लेंगे तो यह 15 बार में काटेगा तो 15,55,75,7,30,37 correct answer option number D चले next question यहाँ पर क्या बोला यदि एक धनात्मक संख्या का वर्ग उसके संख्या के 5 गुना से 6 अधिक है तो संख्या बताओ क्या होगा simple question जैसा बनाना चाहो बनादो option आपके पास है यदि एक धनात्मक संख्या का वर्ग यानि कोई number का x square उस संख्या के 5 गुना से 6 अधिक है यानि 6 5 x equal to 6 के बराबर है तो संख्या आपसे पुछा तो x square minus 5 x minus 6 equal to 0 तो x का 2 value दिख रहे हैं आपस एक आपका 6 हो जाएगा और एक आपका 1 हो जाएगा क्योंकि 6 गुना एक अच्छो कि minus में हो जाएगा और यह positive हो जाएगा यानि x का value positive हो बला 6 correct answer option number second नेक्स्ट कोश्चन और में राज का last question होगा डियाई का question एकी shift इस shift में total एक वी डियाई के question पूचे गहते हैं और डियाई के question बहुत कमी पूचे जा रहे हैं ठीक है जैसे कि पहले अगर trend देखेंगे तो पाफी question 5-6 question दियाई के था बड़ इस वाले में direct एक डियाई था देखने को मिला तो ये डियाई जो छोटा दिख रहा है यहाँ पर मैंने थोड़ बड़ा में कर दिया है बंद देख लेते क्या बोला है 2001 से batch 2 में परतिसत उमिदवार की संक्या 2005 में batch 5 के परतिसत उमिदवार की संक्या कितना परतिसत अधीक है बताओ ये normal सा data दे रखा है नीचे देखे तलिका में 6 बरसों का 2001 से 6 का दोरांद दे रखा है ठीक है चलो तो 2001 में batch 2 2001 में batch 2 2001 में batch 2 में कितना दिख रहा 144 और 2005 में batch 5 यानि 90 कितना ज़्यादा यही आपसे पूछा है तो कितना ज़्यादा दिख रहा है 54 ज़्यादा दिख रहा है तो वही percent में आपसे पूछा है तो 00966 60% correct answer option number 3 तो इसी के साथ यह मेरा पूरा complete होता है यहाँ पर अगर बात करेंगे एक भी question मुझे error देखने नहीं मिला तो इस वाले shift में कोई भी objection math में नहीं आपको दिखा मेरे को ठीक है अब आप बाकी का आगे का 3 shift देख लेंगे कि कुछ error है या नहीं है ठीक है तो इसी के साथ यह वाला मेरा पूरा खतम होता है उमीद करता हूँ चीजे आप सभी लोग अच्छी से समझ पाया होंगे मैं फिर से आपको जाते जाते यही चीज बोलूँगा जितना जादा जादा हो सके प्रैक्टिस करो क्योंकि तो प्रैक्टिस जितना करोगे यह आप पर exam में उतना ही help करेगा कोई trick trick काम नहीं करता वह आप देख चुके हो ठीक है तो चलिए फिलाल आप अपस वीडियो को wind up करता हूँ और सेसन पसंद रहा तो प्रैस सेसन को जरूर से लाइक किजेगा चैनल पहली दफाए तो पर चैनल सस्क्राइब जरू करजेगा मिलते है फ्रन किसे एक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय वारत